पुरे भारत के महाराष्ट राज्य के पश्चिम भाग में मुलावा मुठा नामत दो नदियों के किनारे बसा एक महतुकून शहर है जिसे पूरब का अक्सफोर्ड या क्वीन आउफ देखकन जैसे नामों से जाना जाता है जो महाराष्ट राज्य का दूसरा सबसे बड़ा वा भारत का छटवा सबसे बड़ा शहर है यह भारत का सबसे तेज विक्सित होने वाला शहर है फ्रेन शत्रपती शिवाजी महाराज का यह एतिहासिक नगर महाराष्ट की सांस्कृतिक राजधानी भी है जो की हर सुख सुविधा से भरा हुआ है जो लगभग 15,642 वर किल किलो मीटर शेतरफल में फैला हुआ है दोस्तों इस शहर को सदाचार का शहर भी कहते हैं यहां के शापिंग मॉल, चौडी सड़के, कॉलेज, एजुकेशन सेंटर, पार्क, सरकारी आफिस देकर आपको इंडियन होने पर प्राउड फील होगा दोस्तों वही पुरे का इत सूती को चार चांद लगाते हैं फ्रेंड वही वर्तमान में पुने आई टी हब के रूप में भर कर सामने आ रहा है पुने में अनेक प्रादयोगिकी और आटो मुबाई उद्योग है इसलिए पुने भारत का डेटराइट जैसा लगता है पुने एक महत्वपुर्ण उद के बाद पुने में ही सर्वाधिक और योगिक स्थापित है विश्व में सर्वाधिक दुपहिये बनाने वाली कंपनी बजाज आटो पुने में हैं इसके अलावा टाटा मुटर्स भारत फोर जैसे उत्पादन शेत्र के अने बड़े उद्योग यहां है 1990 के दशक में फोस से बढ़ रही है साल 2011 की जंगर्ना के अनुसार पुने जिले की जंसंख्या लगभग 94 लाग है तदा इस शहर की साक्षरता दर 87.19% है और इस शहर में मराठी भाषा बोली जाती है मराठी के अलावा अंग्रीजी और हिंदी भाषा भी यहां अच्छी खासी बोली जाती है पुने में वर्ष भर सांस्कृतिक कारकरम के रिलचेल भी होते रहते हैं यहां संगीत कला साहित्य की भरमार है इसके अलावा पुने में बहुत सारे उच्छकोटी के शिक्षन संस्थान शोर्द केंद्र के साथ साथ खेल योगा आयुर्वेद और समाज सेवा आदी से कॉल भी है जिसमें मराठी हिंदी वह हॉलिवूड फिल्में दिखाई जाती है फ्रेंड वहीं इस शहर का इतिहास की बात करें तो करीब एक हजार साल पहले पुने को पुनेनगरी नाम से जाना जाता था फिर धीरे धीरे पुन में फिर पुनवडी हुआ ऐसे ही नाम बद देश और दुनिया के लाखो परिटकों को अपनी और आकर्शित करता है इस शहर में एतिहासिक और भार्मिक स्थलों की भरमार है यहां का आगाः खान पैलेस शिंदे छटरी और सिंगर कार्देहाती किला आकर्शक स्थल हैं यह सभी स्थल अपने योग की दानस्ता बया क करते हैं पुने का उश्व कम्यून इंटरनेशनल सेंटर काफी प्रसिद्ध है जिसे रचनीश उश्व द्वारा स्थापित किया गया था इसके अलावा यहां की कारला और भाजा की बहुत गुफाएं भी यात्रा के लाइक है फ्रेंड यहां का पटलेश्वर मंदिर काफी प्राचीन और प्रसिद्ध है जिसे चट्टानों को काटकर बनाया गया था यह मंदिर करीब 1400 साल पुराना है इसके अलावा यहां प्रकृती प्रेमियों के लिए सरसबाग और बंड गार्डन है जहां परिवार के साथ शाम का समय बिताए जा सकता है इसके साथ ही पुने क स्थानी अव्यंजन भी काफी प्रसिद्ध है यहां की पूरन पोली पिटाला चाट और भाजी काफी प्रसिद्ध है जो आपके मूं के स्वात को चटपटा और मज़ेदार बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ती है फ्रेंड यह शहर महराष्ट्र की राजधानी मुंबई से 150 किलोमीटर दक्षण पूर्ग में बेंगलॉर पुरें मुंबई मार्ग पर है और भारत की राजधानी दिल्ली से 1400 52 किलोमीटर दूर दक्षण पश्चिम की तरफ राश्ट्रिय राजमार्ग 48 पर है फ्रेंड आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें